Hello friends, welcome back to my channel Yasmeen teach. So आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी गांव से रिलेटेड कुछ वर्ड्स और उनकी English meaning. So today's video will be related to village vocabulary. तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के वीडियो को। इस मेरे स्टार्ट करने से पहले आप मेरे इस वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो जब हम गांव के बारे में कुछ बताते हैं, नाम लेते हैं, तो सबसे पहले हमारे माइंड में जो पिक्चर क्रिएट होती है वो है किसान की। तो हमारा सबसे पहला वर्ड होगा किसान। तो किसान को हम इंग्लिश में कहेंगे फार्मर। फार्मर, किसान, फार्मर। अब जिस जगह पे किसान खेती करता है उसे हम कहेंगे फार्म लैंड। फार्म लैंड और हम फील्ड भी कह सकते हैं। जहाँ पर किसान खेती करता है उसे खेत कहते हैं और खेत को इंग्लिश में हम फार्म लैंड या फिर फील्ड कहेंगे। फिर खेती करने को कहते हैं फार्मिंग। फार्मिंग, खेती करना फार्मिंग। इसे हम एग्रीकल्चर भी कह सकते हैं। फिर जो बीज हम बोते हैं तो बीज को इंग्लिश में हम क्या कहेंगे? बीज को हम इंग्लिश में कहेंगे सीड। सीड। अब भूमि दो तरीके की होती है, एक होती है उपजाऊ, एक होती है बंजर। तो उपजाऊ भूमि को फर्टाइल, फर्टाइल बोलेंगे, फर्टाइल उपजाऊ भूमि। दूसरी है बैरन। बैरन, बैरन माने बंजर, बंजर बैरन, बंजर बैरन। फिर फसल, फसल को हम इंग्लिश में बोलेंगे क्रॉप। क्रॉप, क्रॉप फसल। अब फसल के साथ में जो खर खरपतवार उगती है उसे हम कहेंगे वीड। वीड, वीड माने खरपतवार। अब फसल को हम क्रॉप बोलते हैं तो पकी हुई फसल को हम बोलेंगे ripe crop. Ripe crop, ripe मतलब पकी हुई। अब मिट्टी को हम इंग्लिश में बोलेंगे सॉइल। सॉइल, सॉइल माने मिट्टी। फसल काटने को हम बोलेंगे हार्वेस्टिंग। हार्वेस्टिंग, हार्वेस्टिंग फसल काटना। Now some words related to village cattles. Cattles means पशु, पशुधन। पशुधन में गाय को इंग्लिश में बोलेंगे काउ। काउ। गाय जो खाती है उसे चारा बोलते हैं गांव में और इस चारे को इंग्लिश में बोलेंगे फॉडर।
फॉडर। गोबर को इंग्लिश में बोलेंगे cow dung cake, cow dung cake. गोबर के उपले को हम बोलेंगे ड्राई डग, ड्राई डग। अब चरने को इंग्लिश में कहेंगे ग्रेज, ग्रेज, ग्रेज। जहाँ गाय चरती है उस जगह को हम कहेंगे ग्रासलैंड, ग्रासलैंड, ग्रासलैंड मतलब चरागाह। अब जो गाय को चरा उसे हम बोलेंगे ग्रेजर, ग्रेजर, ग्रेजर माने गडरिया। अब जहाँ पे गाय को हम बांधते हैं उसे हम बोलेंगे काउ शेड, काउ शेड। दूध दुहना को हम इंग्लिश में कहेंगे मिल्किंग, मिल्किंग। और जो दूध निकालता है गाय का या फिर दूध बेच, दूध वाला जिसे हम कहेंगे, उसे हम कहेंगे मिल्कमैन, मिल्कमैन, मिल्कमैन माने ग्वाला। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। और मेरे साथ इंग्लिश सीखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब, मेरे वीडियो को लाइक करें।